जैश्री कृष्णा आज मंगलवार के दिन आईए सुनते हैं मंगलदेव की यह कथा अंगारग, भौम, रक्ताच तथा महादेव पुत्र के नाम से प्रसिद मंगलदेवता एक क्रूरदेव ग्रह के रूप में जाने जाते हैं त्रिसूल, गदा, पद्म और भाला या सूलधारड की यह इस ग्रह का रंग लाल माना जाता है और इसका वाहन भेड वह सपताह के साथ दिनों में मंगलवार पर इसका आधिपत्य कहा गया है मंगल ग्रह को देवताओं के सीना पती भी कहा जाता है प्राडी मात्र के सरीर में मंगल, उर्जा, आत्म विश्वाश, अहंकार, ताकत, क्रोध, आवेग, बीर्ता और साहसिक प्रकृती को दरसाता है और कुवारा माना गया है देवग्रह, शूर्य, चंद्र और ब्रिहस्पती इनके मित्रग्रह है तथा बुध सत्रू है मंगल, म्रिग्सिरा, चित्रा, इवन खनिष्टा नचत्रो का श्वामी है अगनी तत्व के मंगल का रत्न, मुंगा, धातु, पीतल, दिशा, दच्छिर वो काल ग्रिश्म है इन सब तत्यों को समझने में मंगल देवता के जन्म की कहानी बहुत सहायक है इस कहानी के माध्यम से मंगल से सम्मंधित, जानकारी सहज ही हमें प्राप्त हो जाती है असकंद पुरार के अवंति का खंड में मंगल ग्रह की उत्पत्ती का एक पौरारिक ब्रितांत मिलता है जिसके अंसार एक समय उज्जैनी पुरी नाम के एक अस्थान में अंधक नाम का एक प्रसीद दैत्य राज्यकिया करता था उसका एक महापराक्रमी पुत्र था जिसको कनकदानों के नाम से जाना जाता था कनकदानों के पराक्रम का अनुमान इस बात से लगाया जा सकता है कि एक बाद उस महापराक्रमी वीर ने इंद्र को ही ललकारना सुरू कर दिया इंद्र को इसका जबाब देने के लिए बिवश होना पड़ा सो इंद्र ने कनक के साथ युद्ध कर उसी मार गिराया इंद्र उस दानव के पिता अंधक को भली प्रकार जानते थे ए भी जानते थे कि अंधकासूर अपने पुत्र की मृत्यू का बदला अवश्य लेगा अतह इंद्र देव अंधकासूर से बचने के लिए भगवान संगर को ढूरते हुए कैलास परवत पर चले गए और भोले नात की सरण ली इंद्र ने भगवान सीव को सारी बात विश्तार पुर्वक सुनाई और अंधक से अपने प्रारों की रच्छा की प्रार्थना की हे भगवान मुझे अंधकासूर से अभय दीजिए इस पर सीव ने इंद्र को अभय प्रदान किया और अंधकासूर को युद के लिए ललकारा कथना अनुसार दोनों के भी भयंकर युद हुआ और उस समय लड़ते लड़ते भगवान सीव के मस्तक से पसीने की एक बूद प्रीथवी पर गिर पड़ी जिससे अंगार के जैसे लालंगवाले भूमी पुत्र का जन्म हुआ शिव के इस ही पुत्र को मंगल अंगारक रक्ताच महादिव पुत्र या हनुमान आधि नामों से पुकारा जाने लगा फिर ब्रामरो द्वारा इन ही नामों से इस्तुती कर शिव पुत्र को ग्रहों के मध्य प्रतिष्ठित किया गया उसी अस्थान पर ब्रह्मा जी द्वारा मंगलेश्वर नामक एक उत्तम सीवलिन की अस्थापना की गई बर्तमान में यह अस्थान उज्जैन में है तथा मंगलनाथ मंदिर के नाम से प्रस्तूत है ब्रह्म बैवत पुरार में जिक्र मिलता है कि एक समय दैत्यराज हिरड कस्यब का भाई हिल्याच ने प्रीथवी को चुरा लिया और सागर में ले गया तत्पस्चाद भगवान विश्डू ने वारा हवतार लिया और हिल्याच को खोज कर उसके साथ युध किया जिसमें हिल्याच मृत्यू को प्राप्थ हुआ तथा प्रीथवी को रसातल से निकाल कर सागर पर अस्थापित कर दिया तथा इस प्रीथवी पर ही परंपिता ब्रह्मा ने विश्व की रचना की प्रीथवी सकाम रूप में आई और स्रीहरी की बंदना करने लगी प्रीथवी के मनुहर आकर्शक रूप को देखकर स्रीहरी काम के वशी भूथ हुए और इन्धों ने दिब्यवर्स पर्यन प्रीथवी के संग रतिक्रिडा की इस प्रकार विश्रु भगवान और प्रीथवी के संयोग से एक महा तेजस्वी बालक का जन्म हुआ जिसे मंगल ग्रह के नाम से जाना जाता है इसी कथा का बढ़न देवी भागवत में भी मौजूद है पुरारों में मंगल ग्रह की पूजा की बड़ी महिमा बताई गई है यह प्रसन्न होकर मनुष्य की हर प्रकार की इच्छा पूर करते हैं भविश्य पुरार के अनुषार मंगल ब्रत में ताम्र पत्र पर भौम यंत्र लिखकर तथा मंगल की शुवर्माई प्रतिमा की प्रतिष्ठा कर पूजा करने का बिधान है मंगल देव के नामों का पाठ करने से रिड से मुक्ती मिलती है यह अशुब ग्रह माने जाते हैं यदि ये वक्र गती से न चले तो एक एक रासी को तीन तीन पच में भोगते हुए बारह रासीयों को देढ़ वर्स में पार करते हैं प्रह में पार करते हैं